का भारतीयकरण ये जो विषय है, इस पर एक परिचर्चा करने के लिए एकत्रित हुए हैं।
शिक्षा का उद्देश्य तथ्यों को सीखना नहीं होता, बल्कि शिक्षा का मुख्य उद्देश्य मस्तिष्क को प्रशिक्षित करना भी होता है। साथ ही युवाओं का जीवन भर खुद को शिक्षित करने के लिए तैयार करना भी।
जब भी हम शिक्षा की बात करते हैं तो मुख्य रूप से शिक्षा दो प्रकार की होती है। एक वह शिक्षा जो हमें किताबों से मिलती है और एक वह शिक्षा जो हमें समाज से मिलती है। किताबी शिक्षा हमें समाज में लाकर खड़ा तो कर देती है, पर सामाजिक शिक्षा हमें यह सिखाती है कि उन किताबों से निकली शिक्षा को हम कैसे समाज में उतारें। तो इसी के लिए इस कार्यक्रम की शुरुआत करने से पहले हमारे बीच जितने भी माननीयगण उपस्थित हैं, मैं इनसे अनुरोध करता हूं कि वह मंच पर आएं और अपना स्थान ग्रहण करें। सबसे पहले मैं बुलाना चाहूँगा हमारे बीच मौजूद हमारे माननीय अतिथि श्री मुकुल कनितकर सर को। इसके साथ हमारे आदरणीय हमारे principal sir professor PC Agarwal sir, हमारे बीच मौजूद dean of instruction professor Sandhya Rani Sahu ma'am, हमारे बीच मौजूद dean of research professor B N Panda sir, इस कार्यक्रम के समन्वयक professor S K Das sir, और इस कार्यक्रम के हमारे इस कार्यक्रम को आगे साथ में लेकर चलने के लिए हमारे बीच मौजूद हैं हमारे समन्वयक डॉक्टर कलिंगा केतकी सर, उनका भी मैं स्वागत करना चाहूँगा। अपनी संस्कृति को निभाते हुए इस कार्यक्रम की शुरुआत मैं दीप दीप प्रज्वलन से कराना चाहूँगा। इसके लिए मैं अनुरोध करता हूं कि हमारे बीच मौजूद हमारे मुख्य अतिथि, हमारे प्रिंसिपल सर, हमारे dean of instruction, dean of research और हमारे समन्वयक, इसके साथ ही हमारे बीच सरस्वती वंदना के लिए कुछ छात्राएं मौजूद हैं, मैं उनका भी स्वागत करना चाहूँगा।
या कुन्देन्दुतुषारहारधवला या शुभ्रवस्त्रावृता।
वस्त्रावृता या वीणावरदण्डमण्डितकरा या श्वेतपद्मासना या ब्रह्माच्युतशङ्करा प्रभृतिभिः देवैः सदा वन्दिता। सा मापतु सरस्वती भगवती निःशेषजद्यपः। ॐ। ॐ। ॐ।